कबीरा खड़ा हम बाजार में लिए लुकाठी हाथ, जो घर जा रहे अपना चले हमारे साथ। तो जय जवान और जय किसान दोनों बात भाजपा के सरकार में फ्लॉप कर गया। एक एक जनता को सोचने की जरूरत है कि कैसे देश मेरा सुधरे। एक भी आदर्श काम उनका Begusarai में नहीं है। ये ऐसा ऐसा भाषा बोलते हैं कि हम माँ से जन्म लिए तो बाप से जन्म ले, ये सब भाषा सांसद की भाषा है। जानना चाहती है आप 50 किलोमीटर पर, प्रत्येक 50 किलोमीटर पर सड़क पर वसूली करते रहते हैं। अब आपके अच्छे दिन हमको नहीं चाहिए, हमको बुरे दिन जो था उसी दिन में हम रहने के लिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews. जैसा कि आप सभी को पता है कि जैसे जैसे चुनाव का तारीख नज़दीक आते जा रहा है, वैसे वैसे सभी प्रत्याशियों के दिल में बेचैनी छाता जा रहा है कि हम किस तरह से जनता का वोट लेकर के हम भारी मतों से जीते।
ए कृष्णा,
इसी कड़ी में हमारे साथ समाज सेवी हैं जिनका नाम प्रकाश कुमार सिन्हा है। आइए उनसे हम बात करते हैं और पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर यह समाज सेवी से, समाज सेवा से जितने भी जुड़े हुए व्यक्ति हैं उनका वोट किस मुद्दे पर और किस साइड जाएगा। हमारे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी, deswa samachhar को भी और Begusarai जनता को मेरा प्रणाम।
सर, मेरा आपसे पहला सवाल है कि जैसा कि आप सभी को पता है कि बेगूस, मेरा सर सवाल आपसे यह है कि इस बार जो आप लोग वोटिंग कीजिएगा किस मुद्दे को लेकर?
देखिए, मुद्दा तो बहुत है और देश हित में मुद्दा है। मोदी जी बोलते हैं जय जय जवान जय किसान के नारा को मोदी जी दोहराते हैं और कहते हैं, उसमें जोड़ देते हैं जय विज्ञान। लेकिन एक तरफ ये नारा बोलते हैं, इसको आदर करते हैं, दूसरे तरफ किसान पर गाड़ी चलवा देते हैं। उनके सरकार में उनके मंत्री के लोग, उनके दल के लोग किसान के आंदोलन पर गाड़ी चलवाया जिसमें किसान की हत्या हुई। उनके, उनके सरकार में जवान को नौकरी से हटा करके 4 वर्ष के कॉन्ट्रैक्ट में रखा गया। तो जय जवान और जय किसान दोनों बात भाजपा के सरकार में फ्लॉप कर गया, ये स्पष्ट है। भाजपा के सरकार में युवाओं के रोजगार की कहीं कोई चर्चा नहीं होती है, तो युवा भी बेकार हैं। मध्यम वर्ग का की स्थिति इतनी दयनीय है कि उसको कहीं भी आगे बढ़ने का रास्ता नहीं है। इनका ध्यान सीधा एक बात पर है कि देश के बड़े पूंजीपति कैसे आगे बढ़ें। और इस विषम परिस्थिति में ये चुनाव हो रहा है 2024 लोकसभा चुनाव। एक एक जनता को सोचने की जरूरत है कि कैसे देश मेरा सुधरे।
कैसे देश में सही तरीका से समाज हित की बात आवे, ये बहुत जरूरी बात है। और इसी बात के मुद्दे पर कि कैसे हम Begusarai वालों को सोचना है कि कैसे Begusarai का विकास हो।
सर, मेरा आपसे अगला सवाल यह है कि Begusarai के वर्तमान सांसद के द्वारा Begusarai में आपके नज़र में क्या विकास किया गया है?
देखिए, वर्तमान सांसद हमारे दो तीन मंत्री रहे और वर्तमान सांसद अपने जुबान से कोई एक काम नहीं बता सकते हैं कि हम जिस विभाग के मंत्री रहे उस विभाग में Begusarai के हित के लिए ये बहुत आदर, आदर्श वर्क किए हैं। एक भी आदर्श काम उनका Begusarai में नहीं है। अब भोला बाबू कोई काम किए, वो कहते हैं चूंकि भोलो बाबू BJP के थे इसलिए मैं हम, हम किए। कोई काम रिफाइनरी का विस्तारीकरण की कुछ बात आई जो भोला बाबू के कार्यकाल में हुआ था, ये कहते हैं हम किए। तो सवाल है ये जो मन होगा सो बोलेंगे, इनको कोई लगाम लगाने वाला नहीं है और नहीं इनसे कोई काम लेने वाला है। अब तो ये ऐसा ऐसा भाषा बोलते हैं कि हम माँ से जन्म लिए तो बाप से जन्म ले, ये सब भाषा सांसद की भाषा है। ये सांसद जनप्रतिनिधि के मर्यादा को तार तार कर दिए। इसलिए हम Begusarai की जनता को ये गाली देते हैं, हम Begusarai के लोगों से आग्रह करते हैं कि आप सतर्क हो जाइए और इनको अगर आपको लगता है कि ये गाली है तो इनको गंगा के पार कर दीजिए, विदा कर दीजिए और कहिए महाप्रभु आपको मेरा प्रणाम, आपका हम कुछ नहीं बिगाड़े, आप मेरा भी कुछ मत बिगाड़िए, जाइए आप जहां से आए थे वहां चले जाइए।
सर, जैसे कि आपको भी पता है, जब giriraj singh begusarai के पशुपालन मंत्री थे, Begusarai में पशुओं के लिए भी अस्पताल बना हुआ है। आपके नज़र में उस अस्पताल का स्थिति अभी क्या है?
अस्पताल की स्थिति Begusarai में जो है, जो हमारे जानकारी में आई है, ये अस्पताल Begusarai में बंद हो रहा है। मवेशी अस्पताल जो कचहरी रोड में है ये बंद हो रहा है, अब बंद होकर किसी ग्रामीण क्षेत्र में जा रहा है। Begusarai का गब कार्यालय जिस समय ये बिहार में सरकार में मंत्री थे उसी समय चला गया था जमुई में। इनके समय में लेबर ऑफिस चला गया क्या कहते हैं मोकामा में। हम ये सारी बात नहीं, ये अपनी उपलब्धि बतावें कि Begusarai के लिए हम क्या किए।
सर, मेरा अगला सवाल आपसे यह है कि जैसे giriraj singh का कहना हुआ कि Begusarai से जो वतन परस्त हैं और सॉरी जो पाकिस्तान परस्त है उनका वोट हमें नहीं चाहिए, इस बात से उनका इशारा किस ओर और किस समुदाय की इधर जा रहा है?
ये लोगों को गुमराह करने का एक नारा है, बेवकूफ़ बनाने का नारा है। इनसे Begusarai की लोग जनता जानना चाहती है, 50 किलोमीटर पर, प्रत्येक 50 किलोमीटर पर सड़क पर वसूली करते रहते हैं। पूरे भारतवर्ष में बछवाड़ा में वसूली, Begusarai रमजानपुर में वसूली, फिर मुंगेर के पास वसूली, हर 50 किलोमीटर पर आप वसूली करते हैं। ये क्या, क्या बिहार की जनता, भारत की जनता को आप क्या समझ लिए?
ये ये तरीका है आम जनता से वसूली का। और दूसरे तरफ आप बड़े बड़े पूंजीपतियों का टैक्स माफ करते हैं। तो ये मध्यम वर्ग को आप क्यों परेशान कर रहे हैं? हम यही जानना चाहते हैं कि क्यों, क्या बिगाड़ा है मध्यम वर्ग आपको? निम्न वर्ग को तो रोजगार नहीं दे रहे हैं, मध्यम वर्ग को रोजगार नहीं दे रहे हैं, हर पचास किलोमीटर किलोमीटर पर वसूली कर रहे हैं टोल टैक्स लगा करके। तो हम सीधे इनसे कहते हैं, भैया आप अपनी नीति, अपना कार्यकाल, अब आपके अच्छे दिन हमको नहीं चाहिए, हमको बुरे दिन जो था उसी दिन में हम रहने के लिए रहना चाहते हैं। अब आपको हाथ जोड़ते हैं, आप यहाँ से जाइए।
आपसे सर मेरा एक आखिरी सवाल है, जैसे कि आपको पता है एनडीए गठबंधन से giriraj singh और इंडिया महागठबंधन के उम्मीदवार अवधेश राय हैं। इसी बीच में एक निर्दलीय उम्मीदवार इंद्रजीत कुमार राय हैं, आप किनको सपोर्ट करना चाहेंगे?
देखिए, इंद्रजीत कुमार राय हरपुर के हैं, पढ़ा लिखा युवक है और आपको जानकारी होगी कि इनके पिताजी अपने शरीर को दान कर दिए। इंद्रजीत कुमार राय खुद अपने शरीर को दान कर दिए। इनके मरने के बाद इनका आँख, इनका हार्ट, इनका पूरा शरीर मेडिकल कॉलेज में रखा जाएगा और जिस आदमी को जरूरत होगा उसको दिया जाएगा। ये इतना बड़ा त्यागी, इनके भाई वो भी अपने शरीर त्याग कर दिए, दान कर दिए इस माने बिहार वासियों के लिए, आम जनमानस के हित के लिए। तो इस तरह से इस इस तरह से ये ये कैंडिडेट जो है एक मिसाल कर रहा है। ये कैंडिडेट कोरोना के काल में घूम घूम के काम किया। ये कैंडिडेट माने गरीबों के लिए रक्तदान किया। ये कैंडिडेट साधारण नहीं है। ये कैंडिडेट अपना मैसेज दिया है कि हम दिल्ली में ढाई हज़ार रुपया वृद्धा पेंशन मिलता है, विकलांग पेंशन मिलता है, विधवा पेंशन मिलता है, हरियाणा में तीन हज़ार मिलता है, यूपी में डेढ़ हज़ार मिलता है, बंगाल में डेढ़ हज़ार मिलता है, बिहार में मात्र चार सौ रुपया मिलता है। ये कैंडिडेट का कहना है, हम जनता को मैसेज देना चाहते हैं कि आप इस लड़ाई को लड़िए। जो भी उम्मीदवार जीतने वाले आपको नजर आ रहे हैं उनसे पूछिए, हर उम्मीदवार से पूछिए कि भाई आपके पास क्या प्रोग्राम है, क्यों नहीं आज तक बिहार के जनता को पंद्रह सौ रुपया मिला, आप इसके लिए क्या लड़ाई, गरीब जनता के लिए क्या लड़ाई लड़े, आप ये बताइए। ये इनका मैसेज है। इनका मैसेज जीतना नहीं है, इनका मैसेज है कबीरा खड़ा हम बाजार में लिए लुकाठी हाथ, जो घर जा रहे अपना चले हमारे साथ। ये कबीर के तरह खड़े हैं और जनता को मैसेज दे रहे हैं कि जनहित begusarai प्रमंडल के बने, जो इसकी लड़ाई लड़ेगा हम उसके साथ हैं।
Begusarai में मेडिकल कॉलेज हो, Begusarai में मैनेजमेंट कॉलेज हो, Begusarai में विकास, जयमंगलागढ़ का विकास हो, कांवर झील का विकास हो, Begusarai में गरारा यार्ड में उद्योग का विकास हो, इस कैंडिडेट का ये उद्देश्य है। और ये उद्देश्य जनमानस तक पहुंच जाएगा तो इस कैंडिडेट का कहना है मेरी जीत हो गई। हमको सर्टिफिकेट से जीत नहीं चाहिए, जनमानस तक इस बात को जानकारी आ जाए, हमारी जीत हो गई। हमारी यही है कहना कि जनता जागृत हो, जब जनता जागृत होगी Begusarai की जीत होगी। और इसलिए इनका नारा है Begusarai का जीत इंद्रजीत इंद्रजीत, Begusarai का जीत इंद्रजीत इंद्रजीत।
चलिए, जैसे सर आपके बात करने के तरीके से मुझे पूरा यकीन और विश्वास है कि आपका जो समर्थन होगा इस बार वह इंद्रजीत कुमार राय के ही तरफ होगा। आप उनके तरफ से Begusarai की जनता से क्या अपील करना चाहेंगे?
मैं Begusarai की जनता से हाथ जोड़ के विनती करता हूं, ऐसा युवक जो अपना शरीर दान कर दिया है, ऐसा युवक जो अपना रक्त दान करता है, ऐसा युवक जो आपको जागृत करने के लिए आज खड़ा है, जो अपना हजारों लाखों रुपया खर्च कर रहा है, आपको जनहित के हित के लिए इस युवक के इस संवाद को, इस युवक के इस लेखनी को अवश्य पढ़िए और जो उचित लगे उसके लिए जरूर खड़ा होइए, जरूर खड़ा होइए, संघर्ष कीजिए। आपकी इच्छा हो तो इंद्रजीत को वोट दीजिए, अगर फिर भी आपको इच्छा नहीं होती है तो जो मन है वह कीजिए, प्रजातंत्र है। लेकिन इंद्रजीत की बात को अवश्य सुनिए, समझिए, पढ़िए और मनन कीजिए। यही मेरा जनता से आग्रह है। प्रणाम।
चलिए, इसी कड़ी में हमारे साथ एक और व्यक्ति हैं, उनसे भी हम बात करते हैं। क्या नाम है सर आपका?
संजय कुमार।
जैसा कि आपको भी पता है कि एनडीए के उम्मीदवार giriraj singh, इंडिया महागठबंधन के उम्मीदवार अवधेश राय हैं और एक इसी बीच में एक निर्दलीय उम्मीदवार जो कि युवा उम्मीदवार है, जो कि बेगूस, उनका वादा है कि जो काम पाँच, जो काम दस साल में इन लोगों के द्वारा नहीं हो पाएगा उस कार्य को हम पाँच साल में करके दिखाएंगे Begusarai के जनता को। क्या ऐसे कैंडिडेट को आप लोग सपोर्ट करना चाहेंगे?
विकास के प्रति जो एक्टिव कैंडिडेट है, वोट तो उसी को चाहिए मिलना। और जो वादा करके और जनता के हित का काम कोई नहीं कर रहा है तो उसके लिए तो उसका हक नहीं है जनता के पास वोट मांगना। यही।
अच्छा, Begusarai में अभी तक आपके नज़र में क्या-क्या विकास हुआ है?
Begusarai तो पहले से एग्रेसिव जगह है, यहाँ का विकास तो कुछ न कुछ होते हो रहा है समय के अनुसार। समय परिवर्तनशील है, कुछ न कुछ विकास तो होते रहता है, लेकिन जो होना चाहिए वो नहीं हो रहा है। जो सरकार के तरफ से जो होना चाहिए था वो विकास जनता के लिए नहीं हो रहा है।
जैसे आपको भी पता है कि प्रदूषण के मामले में विश्व का नंबर वन स्थान Begusarai आया हुआ है, इसको आप किस रूप में देखते हैं और इसके लिए क्या होना चाहिए?
वो तो अभी विकास का काम हो रहा है, धूल सब अभी एनएच का काम हुआ है, उसके चलते थोड़ा प्रदूषण हुआ है और उसका इलाज होना चाहिए, मतलब उसके लिए सटीक कुछ व्यवस्था होना चाहिए सरकार की तरफ से। जो अब है कि पानी वाला जो छिड़काव है या जो भी तरह का होता है, कंस्ट्रक्शन हो रहा है, लेकिन उसके जितना होना चाहिए उसके प्रदूषण के नियंत्रण के लिए वो नहीं हो रहा है।
जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना कि समाज सेवी प्रकाश कुमार सिन्हा का कहना हुआ कि इंद्रजीत कुमार को हम सपोर्ट करेंगे क्योंकि यह Begusarai के विकास के कार्य को लेकर के आगे बढ़ेंगे। उन्होंने जनता से यह भी अपील किया कि अगर आपको इच्छा हो तो आप वोट करें, नहीं इच्छा हो तो आप जानें। और इन्होंने यह भी बताया कि यह जो निर्दलीय उम्मीदवार हैं वो अपने पूरे परिवार जनता के लिए अपना शरीर तक दान कर चुके हैं। deswanews के लिए Begusarai से कन्हैया पासवान।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।